एक सो साथ आशियाने दह गए हैं अब तक 37 सड़के बंद हैं 89 लोगों की मौत हो गई है 118 घायल है 355 करोड की संपत्ति को नुपसान पहुँचा तो यह अभी तक आपने हैं मौनसून के इस मौसम में कितना नुपसान हिमाचल प्रदेश में हुआ है मनीश ठाकोर जादा जानकारी के साथ जोड़ रहा है मनीश लगबग 355 करोड की संपत्ति का नुपसान और कई और माइनों में कई तरह के नुपसान हुएं इस मौनसून के मौसम में यह आकड़े जो आए हैं इसके बारे में बताईए ज़रा कि अभी के लिए जो है अलगातार जो है वो मौसम खड़ाब होने की सब्सक्राइब करीबन एक सूल जो च्छन में बिजली के ट्रांसफार्मर है वो बंद चल रहे है कुलू में अगर बात पर तो बहुत से दूद्राश उसे तरह जहां पर नुफसान हुआ है बिजली जो बरभावित है पानी के इसमसे है मलाना के अगर बात तो मलाना में बिजली पानी विपस्ता कभी दिनों से परहोई थी लिए हालांकि बिजली को वहाल कर दिया गया है राक्षन भी वहां पहुंचा जा रहा है पुरे प्रदेश भर में जगए-जगे नुक्सा बारिश होने से जो है वह अनकदी फस्तों को नुक्सान हो रहे हैं बारिश लगाता जारी है और आज की बात प्रदेश भर में जारी कि अगया है लेकि जो अलर्ट है वो विभाक के और से किया गया है मनेश ये भी बताएगा कि आज मौसम कैसा है क्योंकि पुर्मारुमान कि कई बारिश हो सकती है तो मौझूदा हालात मौसम के क्या है ज़रा बताईएगा मौसम की बात करें तो अभी मौसम जो है वो धूप यहां पर निकली हो हालांकि जो बादल है वो यहां पर आने शुरू हो गया और थोर देर में बारिश भी उसकती है और रोजाना शाम किसमें और देरा तो बारिश ता दौर लगाता पर जा रही है जी सहलानियों के बात की जाए मनीश क्यूंकि भारी बारिश का अलर्ट है अडवाइजरी भी सहलानियों के लिए और स्थानी लोगों के लिए बंद करवा जया गया जो रफिजिला पर से बंद करती गई तोर पर क्योंकि बारिश का मौसम जा रही है और पहाड़ों में बारिश होने की चलते द्यारिया का जो जलसर है वो बरसकता है से में नुक्सान की इकटना भी सामने आथी इसको लिए जिला प्रजशन ने जो है और तमाम ऐसे केम्पिंग साइट है जो नदी किना रहे उन नुक्सान हुए तो सरकार या प्रसाशन इन लोगों के परिवारों के लिए क्या कुछ कर रही है क्या किसी तरह का मुआफजे का एलान क्या या कोई सब्सक्राइब सामना इन के लिए जा रहा है जिए न आज रही है जी मैं प्रदेश्टराइब से बूस्तरा श्क्रिया मनीश आपका इस तमाम जानकारी के लिए नजराब बनाए रखी का अपडेट लगा तर आप से लित रहेंगे तो यह आखड़े मापको बता रहें कि अब तक मौनसून का जो यह मौसा में कितना नुकसान देवभूमी हिमाचल में कर चुका है